गुड़ाइम सुस्तों मैं आपका दोस्ट प्रकास फीर और आपका अपने डिचमनल पर हार्दिक स्वागत है दोस्तों अपने चैनल को इतना ज़्यादा प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद क्योंकि इस समय चैनल 13,000 प्लस सब्सक्राइबर को पार कर चुका है यह सब आपकी प्यार की वज़े से हुआ है दोस्तों अभी हमने एक यहां पर डेमो स्रीज स्टार्ट करे थी जिसमें हम लगातार प्रोड़क्स के डेमो अब तक पहुंचा रहे हैं लेकिन आज मैं ऐसे बहतरीन प्रोड़क्स के बारे में इंफरमेशन देने जा रहा हू तो प्रोड़क्स के बारे में जानने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि आप IMSS related अगर कोई और इंफरमेशन चाहते हैं तो आप हमारे Facebook पेज को like कर सकते हैं क्योंकि जो भी नई अपडेट होती है कोई इंफरमेशन होती है सबसे पहले मैं अपने Facebook पेज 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 कर दोहा हूं आप हमें इसचाब भी फालो कर सकते हैं दोस्तों आज बात करेंगे IMSS के बहुत ही बहतsın पेडहरी प्रोक्डक्ट ऑग क्यो सरा था थार दोस्तों बताना चाहूंगा आप लोग हम सब बाहर कहीं न कहीं मिल्टिंग के लिए जाते रहते हैं, कहीं हम किसी साधी फंक्षन पर जाते हैं, बहुत जगह जाते हैं, तो रास्ते में अगर हम बाइक से जा रहे हैं या गाली से जा रहे हैं, तो कहीं भी हमारे जो सूज होते हैं, उन पर दूल जम जात होती है दूल की बरजे में होती है उस समय नहीं होता हमारे पास किया अपनी सूब में पॉलिस करवा सकें या कुछ करवा सकें तो यह बहुत ही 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 ब सूपे इसको open करके थोड़ा सा rough करेंगे और देखेंगे कि एकदम बिल्कुल clean कर देता है यह देखते हैं किस तरीके से हमारे सूपे काम करता है करता है दोस्तों आपने देखा वंडरक्लाथ ने किस तरीके से सूप को चमका दिया बिलको एकदम से एकदम नहीं जैसे लगने लगे और जितनी भी धूल होती उसकी धूल कड़ों को जितनी गंदगी थी उसको क्लियर कर दिया क्यों सूप नहीं इसको हम और भी जगे अपलाई कर स दोस्तों यह देखे लेपटाप रखा हुआ है मारा और यह स्टेंट साइन का जो हमने पैकेट ले रखा है अब इस पैकेट को ओपन करते हैं और इस पे फोर पाउच है उनमें से एक पाउच को हम बाहर निकाल लेते हैं यह प्लास्टिक बैक से अलग से पैक रहता है और इस प्लास्टिक बैक में दुबारा से रिपैकिंग की सुथा जो होती है तो इस प्लास्टिक बैक को ओपन करेंगे जो रिपर रिपैकिंग वाला है और ओपन करने के बाद इससे हम यह वंडर क्लाथ निकालते हैं जैसे कि हम वंडर क्लाथ यहां पर निकाल रहे हैं देख रहे हैं कि जैसे जैसे जहाँ जहाँ पर ये साफ होता जा रहा है रगड रहे हैं एकदम उहां पर एक इस-पेसल चमयकाती चली जा रही है अब हम उपने लैफ्टॉप के अगले हिस्से पर जो बटन वाला इंचा उता है एक सर्फ धूल जम जाती है आप सब को देखते करेंगे से साइन से अपने और जहां पर साफ कर पारें देख रहें कि बहुत अच्छी सी चमक आना शुरू हो जाती है यहां पर एक अच्छी सी चमक आ रही है और लेप्टाप में चमक चम चमाने लगा एक्दम लेपटाप बहुत ही पहत्री इन सांधार जोड़ जिस्त बहुत ही बहते ही इन प्रोडक्ट दोस्तों आपने देखा कि लैप्टाप को अगदम इस वंडा क्लाथ ने इतना क्लेन कर दिया इसे तरीके जह हम बागी चीजों पर भी इसको अपलाई कर सकते हैं दोस्तों इस पर कुछ इन्फोर्मेशन आपको देना चाहूंगा कि इसको दुबारा से आपको उसी लिफाप पर उसी रैपर पर बंद करके रख लेना है आप कहीं भी बाहर जा रहे हैं आप इसको अपनी बैक पर कर सकते हैं वहां पर आपको पॉलिश चीज की जुरत नहीं होगी आप इससे अपने सूस को क्लीन कर सकते हैं या आपके पास प्रोड़क्ट इस्तेमाल नहीं करना जो आप सुझें कि इस पर हम कुछ और लगा करके इसको यूज कर लें होता क्या है कि अगर एक तरफ यह परतों में बना हुआ है तो इसको अगर आप एक तरफ का गंदा हो जाता है तो आप दूसरी तरफ का बलट करके उसको उसके मा सब्सक्राइब कमेंट बाक पर जरूर बताइएगा हम आपको ऐसे तरीके के वीडियो लाते रहेंगे मिलते हैं फिर किसी नए वुडियो के साथ गुड़ एमसी भी हल्दी पीज़दी